नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं Kargawal Misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। तो चलिए शुरू करेंगे आज की डेट, कुछ डेटा एनालिसिस है जो कि एसआई भर्ती 2016 से संबंधित है। हालांकि हाल ही में जो दो सौ अभ्यर्थी इसमें शामिल किए गए हैं कोर्ट के द्वारा, तो वो कौन से अभ्यर्थी हैं उसकी चर्चा अपने इस वीडियोस में करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन्स को दबाना बिल्कुल ना भूलें। अगर किसी प्रकार का कन्फ्यूजन क्वेरीज आपके माइंड्स में हो तो दिए गए कमेंट बॉक्स में भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं। और मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन और बता दूं कि जल्दी मैं कट ऑफ का एक लाइव सेशन रखूंगा, जिसमें अपन एसआई की सभी कट ऑफ्स की चर्चा उस लाइव सेशन के द्वारा करेंगे और जल्दी मैं उसका एक पोस्ट आपको यूट्यूब के माध्यम से रिलीज कर दूंगा और जल्द मैं आपको एक लाइव सेशन देने की कोशिश करूंगा जिसमें अपन सिर्फ कट ऑफ की ही यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो, तो चलिए शुरू करते हैं एसआई भर्ती 2016 के कुछ डेटा एनालिसिस को। यहाँ पे कोर्ट के आदेश के अनुसार 100 अभ्यर्थी और यहाँ पे शामिल कर लिए गए, यानी पहले 1925 थे। उसके बाद में आरपीएससी के द्वारा आयोजित एसआई भर्ती परीक्षा 2016 के इंटरव्यू हाई कोर्ट के आदेश पर करीब 100 अभ्यर्थी और बैठेंगे, जिसके साथ ही डेट चेंज करवाने वाले 25 अभ्यर्थी भी इसमें शेड्यूल में शामिल होंगे, जिससे ये शेड्यूल जो है 25 अगस्त की बजाय यहाँ पे 27 अगस्त यहाँ पे बढ़ा दिया गया आरपीएससी के द्वारा। नेक्स्ट अगर बात करें तो 8 जुलाई 2020 से एसआई इंटरव्यूज के 2016 के इंटरव्यूज यहाँ पे शुरू किए गए थे आरपीएससी के द्वारा, द्वारा जो कि ये प्रक्रिया अभी तक चालू है। 1925 अभ्यर्थियों के इंटरव्यू के लिए पात्र घोषित पूर्व जारी यहाँ पे कार्यक्रम के मुताबिक यहाँ पे 25 अगस्त को ये खत्म हो जानी चाहिए थी, यानी कि मंगलवार को इंटरव्यू की प्रक्रिया पूरी होनी थी, लेकिन किसी कारण से यहाँ पे कुछ अभ्यर्थी हैं, सो जो कैंडिडेट यहाँ पे कोर्ट के द्वारा, कोर्ट रीट के द्वारा कुछ फिजिकल प्रॉब्लम्स थी वो क्लियर करवा के उन्होंने वापस से यहाँ पे डेट जारी आरपीएससी के द्वारा कर की गई, जिससे ये कार्यक्रम जो है दो दिन यहाँ पे बढ़ा दिया गया आरपीएससी के द्वारा। नेक्स्ट बात करें तो आयोग द्वारा कोर्ट के आदेश के अनुपालना के लिए अभ्यर्थियों के इंटरव्यू को आयोजित करवाने के लिए भी यहाँ पे निर्धारित इंटरव्यू शेड्यूल यहाँ पे जारी कर दिया गया, जिसमें इंटरव्यू की तिथि परिवर्तित करा ली। जो अभ्यर्थी यहाँ पे इंटरव्यू की डेट यहाँ पे चेंज करवाई थी, 25 जनवरी टोटल थे, तो उनका भी शेड्यूल यहाँ पे आरपीएससी के द्वारा इसी में डाल दिया गया है। नेक्स्ट अगर बात करें तो इसे देखते हुए गुरुवार तक इंटरव्यू की प्रक्रिया जो है ये चलेगी, जिस जो कि गृह विभाग में यहाँ पे 511 पदों के लिए सब इंस्पेक्टर यानी कि थानेदार या फिर आप कह सकते हो एसआई भर्ती के लिए भर्ती का कार्यक्रम जारी है। तो चलिए बात कर लेते हैं उन 100 कैंडिडेट्स की जो यहाँ पे अभी नए ऐड इसमें हुए हैं। तो मैं तो चलिए उन 100 कैंडिडेट्स की अपन चर्चा इस वीडियोस में कर लेते हैं। अगर बात करें उस उन 100 कैंडिडेट्स की जो अभी हाल ही में कोर्ट के द्वारा यहाँ पे आए हैं, तो मैं आपको बता दूं वो टोटल अपने पास में जो रेगुलर कैंडिडेट पास क्वालिफाई किए गए थे इंटरव्यूज के लिए, वो अपने पास में 1924 कैंडिडेट थे टोटल। उसके बाद मैं आपको बता दूं, उसके बाद में एक लिस्ट जारी हुई थी जिसमें 14 प्लस 1 यानी एक लड़की यहाँ पे शामिल की गई थी, और उसके बाद में 14 कैंडिडेट जो और इसमें क्वालिफाई किए गए थे इंटरव्यूज के लिए।
इनका शेड्यूल जो था वो 25 अगस्त यहाँ पे आरपीएससी के द्वारा यहाँ पे इंटरव्यू का शेड्यूल रखा गया था। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं टोटल यहाँ पे अगर बात करें तो 15 कैंडिडेट तो वो थे जो रीट से उस टाइम में आए थे, लेकिन कुछ ही दिनों पहले आपने देखा होगा, दो तीन दिन पहले 22 अगस्त के लगभग एक लिस्ट और जारी की गई जिसमें कोर्ट रेट के कैंडिडेट भी इसमें शामिल किए गए। लगभग उन अभ्यर्थियों की संख्या अगर बताऊं तो यहाँ पे इक्यावन या 50 के लगभग ये डेटा अपने पास में एक ऑथेंटिक डेटा है जो कि यहाँ पे कोर्ट रेट के द्वारा आए। तो इस प्रकार से अपने पास में ये डेटा जो हो गया, ये पाँच, ये 65 कैंडिडेट यहाँ पे वो कैंडिडेट हो गए जो कोर्ट के द्वारा यहाँ पे शामिल हुए इंटरव्यूज में। उसके बाद में मैं बता देता हूँ आगे जो 25 कैंडिडेट जो थे उन्होंने अपनी डेट यहाँ पे चेंज करवाई। तो जो इसमें अगर मैं 25 जोड़ दूं तो आप लोग यहाँ पे पाएंगे कि 90 कैंडिडेट जो हैं अपने पास में वो कैंडिडेट हैं जो यहाँ पे इंटरव्यूज में ऐड किए गए। उसके बाद में अभी हाल ही में ये भी है कि 10 कैंडिडेट जो हैं वो उनके इंटरव्यूज़ यानी जो लड़कियां थी उस टाइम में प्रेग्नेंट थी जब उनका फिजिकली टेस्ट हुआ था, वो उनका रिजल्ट यहाँ पे अभी आरपीएससी के द्वारा ठंडे बस्ते में डाला गया है, वो 10 कैंडिडेट्स यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो इस प्रकार से अपने पास में टोटल कैंडिडेट जो है आरपीएससी 100 कैंडिडेट का इंटरव्यू जो कोर्ट रेट के द्वारा यहाँ पे आए हैं उनका यहाँ पे अभी 27 अगस्त तक यहाँ पे आयोजन करवा रहा है। तो मैं आशा करूंगा कि आपको ये कंप्लीट डेटा आपको समझ में आ गया होगा। हालांकि मैं एक्सपेक्टेशन भी करूंगा कि इस प्रकार की वीडियोस आपको अच्छे भी लगते होंगे, तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank.